bhagalpur police ने सबौर में हुए सुमन कुमार हत्याकांड का महज 6 घंटे के भीतर खुलासा कर दिया है। पुलिस ने इस मामले में संलिप्त 5 अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया है। आज सिटी एसपी डॉक्टर के रामदास ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में मामले की जानकारी दी। सिटी एसपी ने बताया कि बाबूपुर निवासी सुमन कुमार को मछली मारने के बहाने ले जाकर चाकू से गोदकर हत्या कर दी गई और उसके शव को गंगा नदी में फेंक दिया गया। सुमन के पिता के बयान पर सबौर थाने में रिपोर्ट दर्ज की गई, जिसके बाद डीएसपी विधि व्यवस्था के नेतृत्व में एक विशेष टीम का गठन किया गया। उन्होंने बताया कि टीम ने त्वरित कार्रवाई करते हुए 24 घंटे के अंदर 5 अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया। साथ ही हत्या में प्रयुक्त चाकू भी बरामद कर लिया गया है। एसपी ने बताया कि इस सफल ऑपरेशन में अंचल निरीक्षक गोपाल कुमार, सबौर थाना अध्यक्ष विवेक कुमार जायसवाल, डीआईयू की टीम और सबौर थाना पुलिस शामिल रही।
दिनांक 23/9/24 को सबौर थाना अंतर्गत ग्राम बाबूपुर के रहने वाले सुमन कुमार को कुछ व्यक्तियों के द्वारा मछली मारने के कहाने के जाकर चाकू मारकर ये गंगा नदी पे फेंक दिया गया है। मृतक को पिता लिखित आवेदन के अनुसार सबौर थाना में कांड संख्या 337/24 अंकित करके जांच शुरू किया गया है। तो अभियुक्तों को इस गिरफ्तारी हेतु पुलिस उपाधीक्षक विधि व्यवस्था के नेतृत्व में एक टीम गठन किया गया है। इस टीम और तकनीकी शाखा के सहयोग से नामजद 5 अभियुक्तों को 24 घंटे के अंदर गिरफ्तार कर दी गई है। तो ये इसी घटना को प्रयोग किया है, ये चाकू भी बरामद किया गया है। तो गिरफ्तार हुआ व्यक्तियों को विवरण: मांगन कुमार, मुकेश यादव उर्फ MP Yadav, Premu मंडल, गोपाल मंडल, गौरी मंडल, सभी साकिन बाबूपुर, मंट टोला, थाना सबौर, जिला bhagalpur. इसमें प्रधान अभियुक्त है मुकेश यादव उर्फ MP Yadav को आपराधिक इतिहास पता चला है। सबौर थाना कांड संख्या 615/23 और पर्वता थाना 12/21, पर्वता थाना 128/21 यह हत्याकांड का, और सबौर थाना अन्य कांड को भी अभी पता चल रही है। पीड़ित है उनको बाकी लोग अभियुक्त को मछली मारने के लिए रोक दिया है। सो इसी विवाद लेके हत्या कर दिया है।
bhagalpur रेंज के डीआईजी विवेकानंद ने बुधवार को bhagalpur पुलिस लाइन में आयोजित एक समारोह में पिछले वर्ष बेहतर कार्य करने वाले सभी पुलिसकर्मियों को प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया। इस अवसर पर डीआईजी विवेकानंद ने विशेष रूप से कुख्यात अपराधी मोहन ठाकुर उर्फ मोहना ठाकुर की गिरफ्तारी और नशे के खिलाफ अभियान में यह उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले पुलिसकर्मियों की सराहना की।
समारोह में वरीय पुलिस अधीक्षक Anand Kumar, city SP K Ramdas, city DSP Ajay Kumar Chaudhary सहित भागलपुर, बांका और नवगछिया पुलिस जिला के कई पुलिसकर्मी उपस्थित थे।
पूर्वीय रेंज के वो पदाधिकारी जिन्होंने बेहतरीन काम किया था पिछले वर्ष, तो उनको पुरस्कृत करने के लिए, उनको रिकग्नाइज़ करने के लिए आज यह कार्यक्रम आयोजित किया गया था। और इसमें से मुख्य रूप से दो काम जो हैं उल्लेखनीय हैं। एक तो मोहन ठाकुर की गिरफ्तारी से संबंधित है और दूसरा नशे के कारोबार को ध्वस्त करने में जो बड़ी कार्रवाई हुई और करोड़ों की अवैध नशीली वस्तुएं बरामद हुई, वह भी एक बहुत महत्वपूर्ण कार्य था और इससे इस पूरे कारोबार के नेटवर्क को ध्वस्त कर दिया गया और बड़े स्तर पर इसकी प्रशंसा भी हुई है। राज्य स्तर पर इन सभी अचीवमेंट्स को रिकॉग्नाइज़ किया गया है और उसी क्रम में आज यह सम्मान समारोह उन पुलिसकर्मियों के लिए आयोजित किया गया था।
पूर्व रेलवे के मालदा मंडल ने जलस्तर में वृद्धि के चलते ट्रेन सेवाओं के स्थगन की अवधि का उपयोग करते हुए महत्वपूर्ण रखरखाव और उन्नयन परियोजनाओं को पूरा किया है। गंगा नदी में आई भीषण बाढ़ के कारण 21 SEPTEMBER 2024 को रात 11:30 बजे से 24 SEPTEMBER शाम 4 बजे तक सुल्तानगंज रतनपुर खंड के बीच रेल यातायात बाधित रहा। हालांकि टीम मालदा ने इसे बाधा के रूप में देखने के बजाय रेलवे नेटवर्क के दीर्घकालिक लाभ हेतु एक अवसर के रूप में लिया। इस अस्थायी ठहराव के दौरान टीम को वह आवश्यक कार्य पूरे करने का समय मिला जो सामान्य यातायात के दौरान चुनौतीपूर्ण होता है। यह रेलवे की संरचना को सुरक्षित, कुशल और भविष्य के लिए तैयार रखने की उनकी प्रतिबद्धता को दर्शाता है। इस अवधि में किए गए सुधार न केवल परिचालन विश्वसनीयता को बढ़ाएंगे बल्कि यात्रियों के लिए अधिक सुरक्षित और सहज यात्रा अनुभव भी सुनिश्चित करेंगे। इस दौरान टीम ने कई स्टेशनों परियोजनाओं को सफलतापूर्वक अंजाम दिया।
जैसा आप लोगों को विदित है कि दिनांक 21 SEPTEMBER को 23:45 पे ब्रिज नंबर 195 पे पानी आ जाने की वजह से हम लोगों ने सुल्तानगंज रतनपुर जो सेक्शन रेलखंड है उस पर हमने ट्रेनों की आवाजाही बंद कर दी थी, यात्रियों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए। पानी का बहाव और पानी का जो लेवल है अगले 2 दिनों में कम होने की वजह से 24 तारीख को जो ब्रिज नंबर 195 पे पानी का लेवल था वो कम हो गया और हम लोगों ने कॉशन के साथ में 15 किलोमीटर जो सेक्शन है उस पर 30 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से कॉशन लगा के हम लोगों ने सभी ट्रेनों की आवाजाही शुरू कर दी है। प्रिकॉशन के तौर पे हम लोगों ने शुरू में सिर्फ गुड्स ट्रेन के लिए आवागमन जारी किया था और उसके बाद 16:30 पे 24 तारीख को हम लोगों ने समस्त ट्रेनों की आवाजाही परमिट कर दी। सिर्फ अभी 15 किलोमीटर रेलखंड पे कॉशन लगा है 30 किलोमीटर प्रति घंटे का, जो कि यात्रियों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए है। और जैसे जैसे पानी का जलस्तर कम होता जाएगा हम लोग इस स्पीड को भविष्य में बढ़ा देंगे।
माँ का प्यार अमूल्य और निस्वार्थ होता है, भले ही परिस्थितियां कितनी भी कठिन क्यों न हो। bhagalpur के नाथनगर स्थित एक वृद्धाश्रम में रह रही बुजुर्ग महिलाएं इस ममता का जीता जागता उदाहरण है। घर से बेघर होने के बावजूद ये माताएं अपने बच्चों की लंबी उम्र और तरक्की के लिए बिहार के लोक पर्व जितिया के अवसर पर कठोर निर्जला व्रत कर रही है। समाज कल्याण विभाग द्वारा संचालित इस वृद्धाश्रम में 25 महिलाएं रह रही है, जिसमें से कई माताएं जितिया व्रत रखकर अपने बच्चों की खुशहाली की कामना कर रही है। एक वृद्धा ने कहा कि बच्चे हमें यहाँ भेजकर खुश हैं तो हम भी खुश हैं, लेकिन हम अपने फर्ज से कभी पीछे नहीं हट सकते। हम हमेशा अपने बच्चों की दीर्घायु और सुख समृद्धि की कामना करते रहेंगे। ये माताएं भले ही अपने बच्चे से दूर हो, लेकिन उनकी ममता और प्रेम कभी कम नहीं होता। जीवन के अंतिम पड़ाव पर भी वे अपने बच्चों के लिए प्रार्थना और व्रत कर रही है, जो उनके अटूट प्रेम और समर्पण का प्रतीक है।
पुरो सैलो छियौ। बेटा देखऽ पूछब, बेटा हमरो लकवा मारना छौ, हार्ट रोग छौ, ओकरो कुछ नहीं चलऽ दै छौ। पुतहुआ ने पुतहुआ मरबै ना छौ, पोता सब पुतहुओ सन सर मारली छै।
तो अभी अभी आप कहाँ रह रही हैं?
अखनी अखनी तऽ नहीं रहै छौ आश्रममे।
हाँ, आश्रम में।
सीधा चलो अलियौ, कहलकै एकरा कोइ पहुँचाय छै, कोइ नहि पहुँचेने छै, पुछलक इतना नंगा चटै छै।
आप अपने से यहाँ आई हुई हैं?
हाँ, नहीं छौ।
अच्छा, आज क्या की हुई हैं आप?
आँय?
आज क्या की हुई हैं?
आइ ना पढ़ाइ नहीं छौ, पढ़ाइ जरा दिक्कत नहि छै, नहीं खेबो आइ, नहीं खेबो राति, नहीं खेबो काल।
मतलब जीतिया पर्व की हुई है।
हाँ, छोड़ी देबै केना, बेटा के गलती नहीं छौ।
बेटा का गलती नहीं है।
नहीं नहीं नहीं, एको सेकंड नहीं।
यहाँ क्यों रह रहे हैं?
यहाँ कहा था कि हमको नहीं पूरा कुछ हाथ में नहीं आता, दिक्कत हुआ तो चले जाओ।
आज क्या की है?
हाँ, आज जितिया का
की करै छौ?
जीतिया किए हैं।
जितिया करा।
किसके लिए किए हुए हैं जीतिया?
हाँ, जितिया करा बेटा ला, आप नहीं है बेटा। हाँ, सब बेटा करा, पोता ला करा, सुखी संपत्ति रहो, बचो,
अच्छा।
मतलब आपके लिए इतना कष्ट और।
नहीं, हमको दुखिए है तो हम दुखिए रहो। अब हम सुख करी के कहाँ जाओ, हम दुखिए में रहो। बेटा बचो, बेटा पोता बचो, बेटा सुखी संपत्ति से रहो, खूब आराम करो, खूब आराम राज करो।
बिहार रक्षा वाहिनी स्वयंसेवक संघ के बैनर तले भागलपुर के होमगार्ड जवानों ने कंबाइंड बिल्डिंग परिसर में अपनी विभिन्न मांगों को लेकर बैठक आयोजित की। इस बैठक में भागलपुर शहरी क्षेत्र के अलावा कहलगांव और नवगछिया पुलिस जिला के भी होमगार्ड जवान शामिल हुए। होमगार्ड जवानों की प्रमुख मांग है कि उन्हें भी सरकारी कर्मचारियों की तरह हर 6 महीने पर महंगाई भत्ता दिया जाए। बिहार रक्षा वाहिनी स्वयंसेवक संघ के जिला सचिव विभास कुमार झा ने कहा कि बिहार पुलिस के जवानों को 24 घंटे की ड्यूटी के लिए सभी प्रकार के भत्ते मिलते हैं, जबकि होमगार्ड जवान भी 24 घंटे काम करते हैं, लेकिन उन्हें यह सुविधाएं नहीं मिल रही है। उन्होंने बताया कि इस संबंध में हाई कोर्ट का आदेश भी आ चुका है, लेकिन अभी तक इसे लागू नहीं किया गया है। बैठक में सरकार को 15 अक्टूबर तक मांगे पूरी करने का अल्टीमेटम दिया गया, अन्यथा धरना प्रदर्शन करने की चेतावनी दी गई है।